अस्सलामुअलैकुम गाइस, मैं हूं Farrukh शहजाद चौहान। आज की सोशल मीडिया न्यूज़ शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे waqar zaka की। waqar zaka जो है वो रिसेंटली Twitter पे काफ़ी गुस्से में नज़र आए। बेसिकली वो इस वजह से गुस्से में थे कि बहुत सारे लोग cryptocurrency को हराम कहते हैं। इसी के ऊपर रिएक्ट करते हुए उन्होंने लिखा, so YouTube Facebook was declared haram by many Pakistani Islamic scholars and it's a Jewish platform, then why Muslims are on YouTube, Facebook demanding for likes and views and shares for Makkah Medina pics and videos on a Jewish platform. तो भाई आपका इस हवाले से क्या ओपिनियन है, कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है फेमस टिकटॉकर Alishba Anjum की। तो भाई Alishba Anjum कल एक फाउंडेशन में गई थी डोनेशन करने के लिए, जिसकी स्टोरीज उन्होंने अपने Instagram अकाउंट पे शेयर करी। तो उनकी एक फ़ैन ने उस पर रिएक्ट करते हुए उनको मैसेज किया, शर्म का मकाम है कि डोनेशन करते हुए भी तुम जैसे लोग अपनी पब्लिसिटी करना नहीं भूलते। इसके ऊपर Alishba Anjum काफ़ी गुस्से में आ गई और उन्होंने उसका रिप्लाई करते हुए लिखा, खुदा मत समझो खुद को कि तुम होती कौन हो ये कहने वाली कि मुसलमान हो या नहीं। पब्लिक को इसलिए दिखा रही हूँ ताकि वो लोग भी आएँ और डोनेट करें ब्लड इन पेशेंट्स के लिए। दिखावा करना होता तो सौ तरीके से कर सकती हूँ और बहुत सी चीज़ें का दिखावा कर लेती। स्टोरीज़ इसलिए लगा रही हूँ ताकि लोग आकर डोनेट करें, ब्लड फसाद फैलाना बंद करो। तो भाई आपका इस हवाले से क्या ओपिनियन है ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है Atif Aslam की। तो भाई Atif Aslam के न्यू सॉन्ग rafta rafta की शूटिंग आजकल चल रही है सकरदू में और ख़बरों के मुताबिक इस न्यू सॉन्ग में हमें देखने को मिलेंगी Sajal Ali. जी हाँ, Sajal Ali जो है वो Atif Aslam के न्यू सॉन्ग की म्यूजिक वीडियो में हमें देखने को मिलेंगी। फिलहाल इस सॉन्ग की शूटिंग सकरदू में चल रही है, तो हो सकता है एक या दो हफ्ते के अंदर ये सॉन्ग हमें देखने को मिले। आप एक्साइटेड हैं या नहीं, कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है Alizeh Shah की। तो भाई जैसा कि आप जानते हैं कि Alizeh Shah ने अपने बाल बहुत छोटे करवा लिए हैं और लगता है अब उनको अपने इस फैसले पे काफ़ी अफसोस हो रहा है, क्योंकि रिसेंटली उन्होंने अपने Instagram पे एक मीम शेयर करी जिसमें लिखा हुआ था, when you cut your hair and realise you like it better longer. तो भाई मेरे को यही लगता है कि इनको अपने बाल बड़े ही अच्छे लगते थे और अब उनको अपने फैसले पर रिग्रेट हो रहा है। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है Komal Aziz की। तो भाई Komal Aziz रिसेंटली अपने Instagram के ऊपर क्यू एन ए कर रही थी, तो वहाँ पे उनके एक फ़ैन ने उनसे सवाल किया, who inspire you in the Pakistan industry. उसका जवाब देते हुए उन्होंने लिखा, no one, I don't understand what's so inspiring about our Pakistani actors, their looks, their money और the fact that they can endorse anything for money. The criticism is for me as well. By the way, my biggest inspiration is Edhi Saab, Adeeb Rizvi and all such philanthropists, all the people who help humanity without posting it on Instagram. More power to you. Next news हमारे पास है famous web series Scam 1992 की। तो भाई Scam 1992 ने IMDb के ऊपर ब्रेकिंग बैड को पीछे कर दिया है और 9.5 की रेटिंग हासिल करके नंबर वन पोजीशन हासिल कर ली है।
अब Scam 1992 जो है वो आईएमडीबी पर top 250 shows of all time में नंबर वन पर आ गई है, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है नॉर्थ कोरिया की। तो भाई नॉर्थ कोरिया ने एक बहुत बड़ा स्टेप लिया है और पूरे नॉर्थ कोरिया के अंदर साउथ कोरिया का के पॉप म्यूजिक जो है उसको बैन कर दिया है। अब मैं आपको बताता चलूँ कि के पॉप म्यूजिक में दुनिया का नंबर वन बैंड बीटीएस भी शामिल है और उन्होंने ये भी कहा है कि किसी ने भी नॉर्थ कोरिया के अंदर के पॉप म्यूजिक को सुना या उसको प्रमोट करता हुआ नजर आया तो उसको भी सारी ज़िंदगी के लिए जेल में डाल दिया जाएगा। अब भाई समझ से बाहर है कि इतनी सख्त पाबंदियां क्यों लगाई गई हैं। अब मैं आपको बताता चलूँ कि साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया उनकी आपस में जो है हालात बिल्कुल भी अच्छे नहीं रहते, शायद यही वजह है कि ये स्टेप उठाया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है Meesha Shafi की। तो भाई Meesha Shafi फाइनली ग्रेजुएट हो गई हैं और बन गई हैं ऑफिशियल योगा टीचर। जी हाँ, इस हवाले से उन्होंने एक फ़ोटो अपलोड करते हुए Instagram पे लिखा, graduation day, today I graduated after completing 200 hours of yoga teacher training and now a Yoga Alliance certified teacher. तो भाई बहुत बड़ी बात है। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है famous singer and music producer Zulfikar Jabbar Khan की, जिनको फाइनली Coke Studio ने हायर कर लिया है और अब से नेक्स्ट Coke Studio जो है वो जुल्फ़िकार जब्बार ही प्रोड्यूस करने वाले हैं। इस हवाले से Coke Studio ने अपने Twitter अकाउंट पर लिखा, जुल्फ़िकार खान शुरू करें। तो भाई देखते हैं नेक्स्ट Coke Studio लोगों को पसंद आता है या नहीं। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है यंग स्टनर के Talha Anjum की। तो भाई Talha Anjum भी Ali Sethi के फैन निकले हैं। इस हवाले से तलहा ने अपने Twitter अकाउंट पर लिखा, Ali Sethi is a musical legend. तो भाई आपका इस हवाले से क्या ओपिनियन है? वैसे मेरा ख्याल है तलहा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, Ali Sethi वाकई बहुत ज़बरदस्त सिंगर है। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है Osman Khalid Butt की। तो भाई उस्मान खालिद जो है वो रिसेंटली अपने हेटर्स पे काफ़ी गुस्से में नजर आए। इस हवाले से उन्होंने अपने Twitter अकाउंट पे लिखा, I have no patience for your racism and bigotry. If you cannot engage in intelligent discourse and find yourself spewing venom in my replies and mentions, I will block you. Wear that as a badge of pride. I could not give a shit.
Guys आज के लिए इतना ही। मजीद सोशल मीडिया न्यूज़ के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.